नमस्कार दोस्तों, Competition Community के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो में हम economy based current affair deal करेंगे। अर्थव्यवस्था विषय पर आधारित महत्वपूर्ण घटनाक्रम पर हम चर्चा करेंगे। जो समय अवधि हम कंसिडर करने वाले हैं इस current affairs के लिए वह है 12 अप्रैल से 2 मई। तो इस समय अवधि पर जितने भी इकोनॉमिक इवेंट हुए हैं उसमें से इंपॉर्टेंट वाले ही हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट किस पॉइंट ऑफ व्यू से? तो इंपॉर्टेंट हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, अर्थात ऐसे इकोनॉमिक इवेंट जो हमारे परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी नहीं है उन्हें हम अपनी चर्चाओं में शामिल नहीं करेंगे। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले कंटेंट से। और पहला कंटेंट आधारित है विश्व बैंक के साउथ एशिया इकोनॉमिक फोकस नामक रिपोर्ट से। इस रिपोर्ट में किया क्या गया है? इस रिपोर्ट में भारत और अन्य दक्षिण एशियाई देशों के लिए जो जीडीपी वृद्धि दर के लिए अनुमान लगाए गए थे उस अनुमान में कटौती की गई है। इस रिपोर्ट में यही बात बताई गई है। जरा समझते हैं। भारत के लिए चालू वित्त वर्ष 2022-23 के लिए विकास दर को 8.7% के पिछले अनुमान से घटाकर 8% कर दिया गया है। तो जीडीपी ग्रोथ रेट इंडिया के लिए eight point seven पर-, एट पॉइंट सेवन परसेंटेज अनुमान लगाया गया था। अब इस अनुमान को घटाकर 8% कर दिया गया है, 0.7% की कटौती कर दी गई है। तो इसके पीछे कुछ कारण भी होंगे। वह कारण क्या है? इस कटौती के पीछे के कारण है आपूर्ति श्रृंखला में व्यवधान और बढ़ती हुई मुद्रास्फीति। और इन दोनों ही कारणों के पीछे जो बेसिक कारण है वह है यूक्रेन संकट, रशिया और यूक्रेन के बीच का जंग। जरा समझते हैं, अगर दो देश आपस में लड़ने लगेंगे तो इंटरनेशनल लेवल पर जो प्रोडक्ट की सप्लाई हो रही है वह सप्लाई रुकेगी और प्रोडक्ट एक जगह से दूसरे जगह पर जाने से जा नहीं पाएंगे, उन्हें थोड़ी परेशानी होगी, जिससे सप्लाई चेन या आपूर्ति श्रृंखला व्यवधान, उनका व्यवधान होगा, उनमें रुकावट आएगी, उनमें बाधा आएगी, तो सप्लाई नहीं होगा, सप्लाई गिरेगा। और अगर सप्लाई कम होगा तो किसी भी कमोडिटी की सप्लाई अगर कम होती है तो उसके डिमांड में वृद्धि होने लगती है। डिमांड में वृद्धि अगर हो रही है अर्थात उसके मूल्य में वृद्धि हो रही है, वैल्यू में वृद्धि हो रही है, और वैल्यू में अगर वृद्धि हुई तो उसकी कीमत बढ़ेगी। वैल्यू में वृद्धि अर्थात कीमत में वृद्धि। और कीमत में अगर क्रमिक वृद्धि होगी, ग्रेजुअल इंक्रीज अगर होगा प्राइस में, तो इसे ही हम क्या कहते हैं? इन्फ्लेशन।
अब बात यह है, क्या इन्फ्लेशन हमारी अर्थव्यवस्था के लिए बुरा है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मुद्रास्फीति अर्थव्यवस्था के लिए बुरा नहीं होता जब तक एक सीमित दर पर हो। एक सीमित दर की मुद्रास्फीति अर्थव्यवस्था की मांग होती है, देश की मांग होती है। देश को आगे बढ़ाने के लिए एक सीमित दर की मुद्रा मुद्रास्फीति आवश्यक होती है। लेकिन अगर मुद्रास्फीति की दर उस सीमित दर से बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो फिर वो देश के लिए हानिकारक होती है। डिमांड अगर है, प्राइस अगर बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन हो रहा है, लेकिन अगर इन्फ्लेशन या मुद्रास्फीति बहुत ज्यादा हो जाएगी तो लोगों की क्रय शक्ति या खरीदने की शक्ति वह कम हो जाएगी, क्रय क्षमता कम हो जाएगी। और अगर क्रय क्षमता कम हो गई तो बाजार में मांग नहीं होगा, और मांग अगर नहीं होगा तो जीडीपी आगे नहीं बढ़ेगा क्योंकि उत्पादन नहीं होगा। तो अगर बहुत ज्यादा मुद्रास्फीति होगी तो जीडीपी की गति भी धीरे हो जाएगी। तो ये जो जीडीपी की वृद्धि दर में कटौती की गई है उसके पीछे का कारण क्या है? रूस और यूक्रेन के बीच जो जंग चल रहा है उसकी वजह से आपूर्ति श्रृंखला में रुकावट, और उस आपूर्ति श्रृंखला में रुकावट की वजह से बढ़ती हुई मुद्रास्फीति। क्लियर है? और इसलिए ये अनुमान लगाया गया है कि जो जीडीपी वृद्धि है वह वृद्धि दर कम रहेगी। चलिए इस बात को और अच्छे से समझते हैं इस कंटेंट के माध्यम से। इस कंटेंट में क्या कहा गया है कि मार्च में डब्ल्यूपीआई आधारित मुद्रास्फीति 14.55% पर पहुंच गई। यह मुद्रास्फीति की बहुत अधिक दर को दर्शा रहा है। कमेंट सेक्शन में सबसे पहले तो आप ये करें कि डब्ल्यूपीआई क्या होता है ये बताएं, ये भी बताएं कि डब्ल्यूपीआई और सीपीआई में क्या अंतर होता है, और यह भी बताएं कि मुद्रास्फीति को टारगेट करने के लिए, इन्फ्लेशन को टारगेट करने के लिए हम डब्ल्यूपीआई को कंसिडर करते हैं कि सीपीआई को कंसिडर करते हैं। अंत में यह भी बताना है आपको कि इन्फ्लेशन की वह सीमित दर जिसे अर्थव्यवस्था की मांग कहते हैं वह सीमित दर क्या है और वह डब्ल्यूपीआई पर होती है या सीपीआई पर होती है। तो ये आप कमेंट सेक्शन पर बताएंगे। अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं तो आपके कमेंट को देखकर हमें बहुत ही खुशी और हर्ष होता है, जिस वजह से हम और अच्छे-अच्छे वीडियो लाने के लिए प्रेरित होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मार्च 2021 में यह डब्ल्यूपीआई आधारित महंगाई दर 7.89% मात्र थी और अब लगभग दोगुना का मामला हो चुका है। और इसके पीछे कारण क्या है? तो कच्चे तेल की कीमत में वृद्धि, क्रूड ऑयल के कीमत में वृद्धि। तो कच्चे तेल की कीमत में अगर वृद्धि होगी तो जब हम इस तेल को खरीदेंगे तो जाहिर सी बात है कीमत में वृद्धि हुई है तो आपके ट्रांसपोर्टेशन के कॉस्ट भी अब बढ़ेंगे।
क्योंकि अगर तेल की कीमत बढ़ गई तो उस तेल को गाड़ी में डालने के बाद जब एक प्रोडक्ट दूसरे स्थान, एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाएंगे तो उस ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट भी बढ़ जाएगा। तो कच्चे तेल की अगर कीमत बढ़ेगी तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी बढ़ेगा और जो प्रोडक्ट मार्केट में पहुंचेंगे उनकी कीमत भी बढ़ जाएगी। यह एक प्रकार से कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन भी कहलाता है, लागत जन्य मुद्रास्फीति भी कहलाता है। तो कच्चे तेल की कीमत आखिर बढ़ी क्यों? कारण वही जो पिछले स्लाइड में मैंने आपको बताया, सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुआ है, आपूर्ति श्रृंखला अगर गड़बड़ा गई है, उसमें व्यवधान आया है, उसमें बाधा आई है, तो जो सप्लाई हो रहे हैं वो सप्लाई में रुकावट आएगी, डिमांड बढ़ेगा, वैल्यू बढ़ेगा और ये वैल्यू बढ़ गया, कच्चे तेल की कीमत बढ़ गई और इस वजह से डब्ल्यूपीआई आधारित मुद्रास्फीति भी बढ़ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कंटेंट पर, और यह ब्रिक्स पर आधारित है। ब्रिक्स क्या है? तो ये पांच देशों का समूह है, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। इस पर क्या बात अभी हाल में है? बात यह है कि इनकी मीटिंग होने वाली है, शिखर सम्मेलन संभवतः जून के आसपास होगा और इसकी मेजबानी चीन द्वारा की जाएगी। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि भारत और चीन के मध्य अभी काफ़ी टेंशन भी चल रहा है और इस टेंशन के मध्य ही यह शिखर सम्मेलन भी होने वाला है। थोड़ा सा ब्रिक्स सम्मेलन को लेकर हम या ब्रिक्स इस समूह को लेकर हम बात कर लेते हैं क्योंकि यह हमारे पेपर सेवन का पार्ट भी है, मेंस के पेपर सेवन का पार्ट भी है। चलिए, ब्रिक्स पांच प्रमुख उभरते देशों का समूह है। देशों के नाम मैंने आपको बता दिए। अब इस समूह की जरा ताकत हम देखते हैं, आखिर कितना बड़ा मामला है। तो इन पांच देशों में पूरे विश्व का लगभग बयालीस प्रतिशत जनसंख्या निवास करता है। पूरे विश्व का तेईस प्रतिशत सकल घरेलू उत्पाद इन पांच देशों के पास है। इन पांच देशों के समूह के पास पूरे विश्व का तीस प्रतिशत क्षेत्रफल है और अठारह प्रतिशत वैश्विक व्यापार भी इन्हीं पांच देशों के पास है। तो अगर आप इन पांच देशों के समूह को देखें तो पूरे विश्व के अनुपात में ये काफी मजबूत समूह दिखता है। इस समूह को ब्रिक नाम दिया गया है जिम ओ नील के द्वारा। ठीक है, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, फैक्चुअल वन डे एग्जाम पर पूछ लिया जाता है कि ब्रिक्स नाम किसे ने दिया गया था, किसके द्वारा दिया गया था। वर्ष दो हज़ार छह में चार देशों के द्वारा यह समूह बनाया गया था और दो हज़ार ग्यारह में अफ्रीका महाद्वीप से दक्षिण अफ्रीका भी इस समूह में शामिल हो गया था और ये ब्रिक्स समूह बन गया था, ब्रिक्स। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं।
मुद्रा और वित्त पर आरबीआई की report, report on currency and finance, और ये आरबीआई के द्वारा जारी किया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट बात इस रिपोर्ट में क्या कही गई है, इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि कोविड की वजह से भारत देश को उबरने के लिए एक दशक से भी अधिक का समय लगेगा। तो कोविड का जो नकारात्मक प्रभाव भारत की अर्थव्यवस्था पर पड़ा है, उस नकारात्मक प्रभाव से भारत को निकलने के लिए एक दशक से भी ज़्यादा का समय लगने वाला है। दस साल से ज़्यादा का समय लगेगा उस प्रभाव से निकलने के लिए। और इस रिपोर्ट का विषय क्या रखा गया था, रिवाइव और रिकंस्ट्रक्ट। कुछ चिंताएं भी इस रिपोर्ट में बताई गई हैं, और वो चिंताएं क्या हैं कि कोविड नाइन्टीन अभी तक का सबसे खराब स्वास्थ्य संकट रहा है पूरे वैश्विक इतिहास में। पूरे इतिहास में सबसे खराब स्वास्थ्य संकट अगर कोई है तो वह है कोविड नाइन्टीन। आंकड़ों में वृद्धि की भी बात कही गई है, वही बात कि India is expected to overcome COVID nineteen losses in 2034-35। तो भारत इस कोविड के लॉस से ओवरकम करने कब तक कर पाएगा, तो 2034-35 तक, वही 10 साल तक। महामारी की अन्य आर्थिक चुनौतियां भी हैं। महामारी के द्वारा भारत के उत्पादन, जीवन और आजीविका के मामले में विश्व में सबसे अधिक नुकसान देखा गया है। तो सबसे अधिक नुकसान अगर किस कहीं देखा गया है इस कोविड की वजह से, तो वह भारत में देखा गया है इस रिपोर्ट के आधार पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। रूस यूक्रेन का संघर्ष तो है ही, और डीग्लोबलाइजेशन का खतरा भी बढ़ता जा रहा है। जाहिर सी बात है कि अगर आप अभी इस कोविड नाइन्टीन की समस्या को देखें तो इसके पीछे का, इस समस्या को गंभीर अगर बनाया है किसी ने तो ग्लोबलाइजेशन ने बनाया है। एक देश से दूसरे देश में जब लोग आना जाना कर रहे थे तो ये जो संकट है और गंभीर होता जा रहा था। तो कहीं ना कहीं ब्रेक्सिट के टाइम से ही ऐसी विचार बन रहे थे, ऐसा मनोभाव लोगों का बन रहा था कि अब ग्लोबलाइजेशन से हमें आगे निकलकर डीग्लोबलाइजेशन की तरफ बढ़ना चाहिए, क्योंकि अब समझदारी उसी पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला कंटेंट है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक पर, और यह जारी किया जाता है आईएमएफ के द्वारा। तो यह भी क्वेश्चन वन डे एग्जाम में पूछा जाता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो उसका सही उत्तर है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। इस रिपोर्ट में क्या-क्या बातें कही गई है जरा इसे हम समझते हैं। तो इस रिपोर्ट में भी वृद्धि दर को घटाया गया है। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर 9% का अनुमान लगाया गया था और अब इसे 0.8% कम करके 8.2% तक कर दिया गया है। कारण वही जो अभी तक आप सुनते आ रहे हैं। वर्ष 2020-21 में भारत ने 8.9% की वृद्धि दर दर्ज की है इस रिपोर्ट के आधार पर। वर्ष 2023-24 में भारत की अर्थव्यवस्था के वृद्धि दर 6.9% रहने की उम्मीद है, अनुमान है।
आईएमएफ का अनुमान यह है कि वस्तु और ईंधन की उच्च कीमतों के कारण आयात बिल बढ़ने की संभावना है, और अगर आयात बिल बढ़ेगा तो उससे करंट अकाउंट डेफिसिट या चालू खाता घाटा भी बढ़ेगा। और कितना बढ़ेगा? तो 2020-21 में जो 1.6 परसेंटेज था वह 2022-23 में 3.1 परसेंटेज हो जाएगा। तो अगर रशिया और यूक्रेन का जंग चलता रहेगा तो सिर्फ इससे यूरोपीय देश या यूक्रेन या रशिया को ही नुकसान नहीं होगा, बल्कि बहुत सारे देशों को नुकसान होगा, जिसमें भारत भी एक कंट्री है जिसे नुकसान होने वाला है। क्यों? क्योंकि आपूर्ति श्रृंखला में रुकावट होगी, सप्लाई कम होगा, डिमांड बढ़ेगी, मुद्रास्फीति ज़्यादा होगी, और अगर मुद्रास्फीति बहुत ज़्यादा होगी तो क्रय शक्ति में कमी होगी, लोग प्रोडक्ट खरीदेंगे नहीं, बाजार में डिमांड कम होने लगेगा, जिससे उत्पादन में रुकावट आएगी और जिससे जीडीपी की वृद्धि दर भी कम होगी। तो इस वीडियो में इतना ही कंटेंट हम डिस्कस करेंगे। अगला सप्ताह हम फिर मिलेंगे अगले वीक के इकोनॉमिक इवेंट को लेकर। तब तक के लिए take care, good bye and thank you.